मंगतराम एक गरीब आदमी था। वो जमींदार जी के यहाँ नौकर का काम किया करता था। जमींदार साहब एक बहुत ही बुरे इंसान थे। वे अपने घर में काम करने वाले नौकरों के साथ बहुत ही बुरा बर्ताव करते थे।
मंगत राम, अभी तक खेत का काम पूरा हुआ या नहीं? मैंने खेत का सारा काम पूरा कर दिया है जमींदार साहब, इसीलिए बस अब खाना खाने जा रहा हूँ। नहीं नहीं, पहले तू जाकर सारा सामान मंडी में पहुँचा कर आ, उसके बाद आकर खाना खाइयो। लेकिन मालिक, मंडी में सामान पहुँचाने का काम तो रघु का है। हाँ, लेकिन आज उसे मैंने किसी और काम के लिए भेजा है। ठीक है मालिक, मैं मंडी में सामान पहुँचा दूँगा, लेकिन पहले मुझे खाना खा लेने दीजिए, बहुत भूख लगी है, मैंने सुबह से कुछ नहीं खाया है। मैंने तुझसे एक बार कहा ना कि जब तक मंडी में सामान नहीं पहुँच जाएगा तब तक तू खाना नहीं खाएगा। लगता है तुझे एक बार में मेरी बात समझ में नहीं आती।
इतना कहकर जमींदार साहब मंगतराम के खाने को उठाकर फेंक देते हैं।
मुझे ऐसे क्या देख रहा है, जा वरना आज तेरी पूरे दिन की दिहाड़ी काट लूँगा।
बेचारा मंगतराम अपने मुंह को लटकाए हुए भूखा प्यासा ही वहां से चला जाता है। मंडी में जाकर वो गाड़ी में से भारी सामान के कट्टों को उतारने लगता है। तभी कुछ कट्टे उतारने के बाद कमजोरी से वो बेहोश होकर गिर जाता है।
अरे भाई, ये क्या हो गया इसे? कोई पानी लेकर आओ।
आसपास के लोग मंगतराम के चेहरे पर पानी छिड़क कर उसे उठाते हैं।
अरे भाई, क्या हो गया था तुम्हें? ठीक से खाना वाना नहीं खाया था क्या? जरा ध्यान रखा करो। ये लो, पानी पियो।
आसपास के लोग मंगतराम की मदद करने के लिए सामान की बोरियां उतार कर रख देते हैं और मंगतराम को जमींदार साहब के यहाँ छोड़कर आते हैं।
अपने नौकरों का जरा ध्यान रखा करो जमींदार साहब। वो तो अच्छा हुआ कि ये हमारे सामने बेहोश हुआ, अगर कहीं रास्ते में गाड़ी चलाते हुए इसे चक्कर आ गए होते ना तो ना जाने क्या हादसा हो जाता।
जमींदार को ये सब कहकर वो आदमी वहां से चले जाता है, जिसे सुनकर जमींदार साहब आग बबूला हो जाते हैं।
मालिक, मुझे मेरी आज की दिहाड़ी दे दीजिए, घर पर आटा और दाल लेकर जानी है। कोई दिहाड़ी नहीं मिलेगी तुझे। पूरे बाजार में मुझे बदनाम करवा दिया कि जमींदार अपने नौकरों से जानवरों की तरह काम करवाता है, इसीलिए उसके नौकर बीच बाजार में बेहोश होकर गिरे जा रहे हैं। जा, आज तुझे कोई पैसा नहीं मिलेगा। ऐसा मत कीजिए मालिक, मैं पहले ही बहुत गरीब आदमी हूँ, मुझे मेरे पैसे दे दीजिए।
मंगतराम जमींदार साहब के सामने हाथ जोड़ता है, लेकिन जमींदार साहब उसे बिना पैसे दिए ही घर से बाहर निकाल देते हैं। मंगतराम बेचारा मुंह लटकाए अपने घर जाता है।
अरे आ गए आप।
हाँ, आ गया शांति।
आप बैठिए, मैं आपके लिए पानी लेकर आती हूँ। इन्हें पानी बाद में देना, पहले आप मुझे दिहाड़ी के पैसे दीजिए, मुझे कुछ सामान लेकर आना है। बहू, पहले उन्हें दो घड़ी चैन की सांस तो ले लेने दे। ए बुढ़िया, तू जाकर रसोई में खाना बना, मुझे ज्यादा ज्ञान मत सिखा। लाओ जल्दी दिहाड़ी के आज के पैसे दो।
आज जमींदार साहब ने मुझे कोई दिहाड़ी नहीं दी। मेरे पास कोई पैसे नहीं है बहू।
क्या कहा? आज तुझे दिहाड़ी नहीं मिली? मुझसे पैसे छुपाने के लिए झूठ बोल रहा है बुढ़े। आने दीजिए सतीश जी को, बताती हूँ उन्हें। मंगतराम के बहू बेटे बड़े ही बेकार थे। वे मंगतराम से उसके सारे कमाए हुए पैसे छीन लेते थे और शांति से घर का सारा काम करवाते थे। मंगतराम और उसकी पत्नी अब अपने बहू बेटे से बहुत ही तंग आ गए थे। शाम होते ही मंगतराम का बेटा घर आया तो उसकी बीवी ने उसे उसके पिता के खिलाफ भड़काना शुरू कर दिया। रात को सब लोग जैसे ही खाने के लिए बैठे,
बहू, तूने मुझे और शांति को खाने की प्लेट क्यों नहीं दी?
क्योंकि आज घर में आप दोनों के लिए कोई खाना नहीं बना है। ये तुम क्या कह रही हो बहू? मैंने अपने हाथों से सबके लिए खाना बनाया था। लेकिन अब वो खाना आप दोनों को नहीं मिलेगा। इन्होंने जानबूझकर आज अपनी दिहाड़ी के पैसे मुझे नहीं दिए। अगर आज मैंने तुम दोनों को खाना दे दिया तो तुम तो मेरे सर पर ही चढ़कर बैठ जाओगे। आज के बाद याद रखना, अगर फिर से ऐसी चालाकी की तो अंजाम इससे भी बुरा होगा। ये तू क्या कह रही है बहू? और तू इसकी बातें चुपचाप बैठा हुआ सुन रहा है? ये तेरे माँ बाप से इस तरह व्यवहार कर रही है, तू इसे कुछ कहता क्यों नहीं?
वो जो कह रही है बिल्कुल ठीक कह रही है। ये घर मेरा है और अगर आप दोनों को इस घर में रहना है तो मुझे पैसे कमा कर देने होंगे, वरना आप लोगों की इस घर में कोई जगह नहीं।
अपने बहू बेटे के मुंह से ऐसी बातें सुनकर उन दोनों की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो दोनों चुपचाप वहां से उठकर बाहर आंगन में सोने चले जाते हैं। कुछ दिन बाद अचानक मंगतराम की तबीयत खराब हो जाती है तो वो जमींदार साहब के यहाँ काम पर नहीं जा पाता। तभी उसके बहू बेटे पैसे न मिलने के कारण उन दोनों को धक्का मारकर घर से बाहर निकाल देते हैं। ये तू क्या कह रहा है बेटा? जिस माँ बाप ने तुम्हें पाल पोस कर इतना बड़ा किया, आज तुम अपने माँ बाप को धक्के मारकर घर से बाहर निकल रहे हो। कुछ और नहीं तो कम से कम अपने पिता की तबीयत के बारे में सोचो। उन्हें ऐसी हालत में मैं लेकर भला कहाँ जाऊंगी? वो सब हम कुछ नहीं जानते। अपना बोरिया बिस्तर उठाओ और निकलो यहाँ से। मंगतराम की ऐसी हालत देखकर भी उन दोनों को उन पर कोई तरस नहीं आता। मंगतराम और शांति अपना सामान उठाए दर बदर भटकते रहते हैं। तब उन्हें रास्ते से कुछ दूरी पर एक जंगल दिखाई देता है।
सुनिए जी, हम इस जंगल के किनारे अपनी एक झोपड़ी बना लेते हैं। कम से कम हमारे पास रहने के लिए कोई जगह तो हो जाएगी। मंगतराम और शांति जंगल से कुछ घास फूस और लकड़ियों को इकट्ठा करके उनसे एक छोटी सी झोपड़ी बनाते हैं। सुनिए जी, आपकी तबीयत ठीक नहीं, आप यहाँ बैठकर आराम कीजिए, तब तक मैं जंगल से कुछ फल खाने के लिए लेकर आती हूँ। शांति जंगल में जाकर कुछ फल तोड़कर ले आती है और अपने पति को खिला देती है। अब जब भी वो जंगल में फल तोड़ने जाती तो जंगल में उसे एक कोयल का गीत सुनाई देता। उसके गीत को सुनकर शांति का मन बड़ा ही आनंदित हो जाता है। ये कोयल कितना मधुर गाती है, काश ये मेरे साथ मेरी झोपड़ी में चलती। शांति के इतना कहते ही वो कोयल उसके पीछे पीछे चलने लगती है। शांति जैसे ही अपनी झोपड़ी में पहुंचती है, वैसे ही वो कोयल उसके आंगन में बैठकर अपना मधुर गीत गुनगुनाने लगती है। अरे, कोयल का गीत सुना आपने? मैं जब भी जंगल में फल लेने जाती हूँ तो इस कोयल का गीत सुनकर मुझे बहुत अच्छा लगता है। आज मैंने ऐसे ही कहा कि काश ये कोयल मेरे साथ मेरी झोपड़ी तक चलती, और देखिए ये तो सच में मेरे साथ साथ आ गई।
काश जैसे तुम्हारी ये इच्छा पूरी हो गई, वैसे ही हमारी हर इच्छा पूरी हो जाती। इतनी मेहनत करके अपने खून पसीने की कमाई से हमने वो घर बनाया था और बच्चों ने एक ही पल में हमें उस घर से निकाल दिया। आज बुढ़ापे में हमें इस झोपड़ी में रहना पड़ रहा है।
उसके आंगन में बैठी हुई कोयल उनकी सारी बातें सुन रही थी, इसलिए उनकी बातें सुनकर वो भी बहुत परेशान हो गई। ये दोनों तो बहुत ही परेशान हैं, मुझे कुछ ना कुछ करके इनकी मदद करनी चाहिए। इतना कहकर कोयल आसमान में उड़ जाती है और जंगल में एक अंगूर की वाड़ी के पास जाती है। jadui अंगूर, मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है।
बोलो सुरीली कोयल, तुम्हें मेरी क्या मदद चाहिए?
jadui अंगूर के पूछने पर कोयल उसे सारी बात बताती है। तभी jadui अंगूर उससे कहता है,
मैं तुम्हें कुछ बीज देता हूं, तुम उन्हें जाकर उनके आंगन में बो दो। इस बीज से उगने वाले jadui अंगूर उनकी सारी मुसीबतों को हल कर देंगे।
तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद jadui अंगूर। कोयल उन बीजों को ले जाकर उनके आंगन में बो देती है। अगले दिन जब शांति उठकर आंगन में आती है तो अपने आंगन में इतने सारे अंगूर उगे देखकर वो हैरान रह जाती है। हमारे आंगन में इतने सारे अंगूर कहाँ से आ गए? मैंने तो यहाँ पर कोई बीज भी नहीं बोए थे।
उन अंगूरों को देखकर शांति उन्हें तोड़ने के लिए उसके पास जाती है। तभी उसे उन अंगूरों से आवाज आती है।
आप हमें मत तोड़ो शांति काकी, अगर आपको अंगूर खाने हैं तो हम आपके लिए और अंगूर ले आएंगे।
अरे, ये तो बोलने वाले अंगूर है। कहीं यहाँ पर किसी ने कोई टोना टोटका तो नहीं कर दिया जो रातों रात यहाँ पर ये बोलने वाले अंगूर उग गए?
<laughs> नहीं नहीं शांति काकी, आप डरो मत। कल जो कोयल आपके आंगन में आकर मधुर गीत गुनगुना रही थी, उसी कोयल ने आपके आंगन में हमें बोया है ताकि हम आपकी सभी परेशानियों को हल कर सकें।
लेकिन तुम हमारी मुसीबतों को कैसे हल करोगे अंगूर बेटा?
हम jadui angoor हैं शांति काकी, हम कुछ भी कर सकते हैं।
अगर तुम अपने जादू से कुछ भी कर सकते हो तो कृपा करके मेरे पति को बिल्कुल ठीक कर दो, वो बहुत समय से बीमार है।
ठीक है शांति काकी, हम अभी काका जी को बिल्कुल ठीक कर देंगे।
jadui angoor उछलते कूदते हुए उनकी झोपड़ी के अंदर जाते हैं और मंगतराम के सर पर अपना हाथ रखते हैं। मंगतराम के सर पर हाथ रखते ही उनकी पूरी झोपड़ी में सुनहरे रंग की रोशनी फैल जाती है। तभी कुछ देर बाद मंगतराम की तबीयत भी बिल्कुल ठीक हो जाती है।
अरे वाह, इन jadui अंगूरों ने तो कमाल ही कर दिया। मेरी तबीयत बिल्कुल ठीक हो गई शांति। तुम्हारा बहुत बहुत धन्यवाद jadui angoor. कोई बात नहीं काका जी, ये तो हमारा फर्ज था। लेकिन आप मुझे ये बताइए कि आप दोनों यहाँ जंगल किनारे झोपड़ी बनाकर क्यों रह रहे हैं?
jadui angoor के पूछने पर मंगतराम उन्हें सारी बात बताता है, जिसे सुनकर jadui angoor को भी बहुत बुरा लगता है।
आपके बहू बेटे ने जो किया उसका फल तो एक ना एक दिन उन्हें जरूर मिलेगा, लेकिन हमारे होते हुए आपको इस तरह झोपड़ी में रहने की जरूरत नहीं। हम आपके लिए यहाँ पर बहुत सुंदर सा घर बनाएंगे। उसके बाद आप हमारे साथ यहाँ खुशी-खुशी रहना। हम आपको किसी चीज की कमी नहीं होने देंगे।
अब jadui angoor उन दोनों के लिए बहुत ही सुंदर घर बनाता है, जहां पर काम करने के लिए नौकर चाकर भी होते हैं। अपने लिए इतना सुंदर घर देखकर दोनों पति पत्नी बहुत खुश होते हैं। अब वो दोनों jadui angoor के साथ उस घर में रहते हैं और वे सभी वहां पर खुशी-खुशी अपना जीवन व्यतीत करते हैं। दयाराम अपने खेत में खीरे की खेती किया करता था और उन्हीं खीरों को बाजार में बेचा करता था।
खीरे ले लो ताजे ताजे। अरे भाई खीरे ले लो, बढ़िया बढ़िया ताजे ताजे।
दयाराम की खीरे बेचकर बहुत अच्छी बिक्री होती है और उसी से वो अपना घर चलाया करता था।
ऐसे ही एक सुबह दयाराम की पत्नी अर्चना उससे कहती है, अजी सुनते हो, मुझे कुछ पैसे दे दो। दरअसल मुझे अपने लिए सोने का हार लेना है, क्योंकि मेरी बहन की शादी है और मैं चाहती हूँ कि मैं अपनी बहन की शादी में सोने का हार पहनूं।
अच्छा ठीक है भाग्यवान, मेरे बटुए में मेरा एटीएम कार्ड होगा, तुम्हें जितने पैसे चाहिए होंगे तुम उतने पैसे ले लेना। और हाँ, अच्छे से तैयार होकर जाना अपनी बहन की शादी में। मैं चाहता हूं कि तुम्हारी बहन की शादी में लोग तुम्हें देखते ही रह जाएं।
और क्या, मैं तो चाहती हूँ कि हर औरत की किस्मत मेरी तरह हो, क्योंकि आदमी की कंजूसी औरत को भिखारी बना देती है और औरत की कंजूसी आदमी को सेठ बना देती है।
हाँ अर्चना, मैं समझ रहा हूं कि तुम क्या कहना चाहती हो। एक ऐसा वक्त था जब तुमने मुझे बहुत सपोर्ट किया था। आज तुम्हारी वजह से ही मैं सब कुछ कर पा रहा हूं। इसीलिए अब मैं दिल खोल कर खर्चा करना चाहता हूं तुम्हारे ऊपर। इसीलिए तुम्हें जो चाहिए तुम ले लेना।
अर्चना अपने पति से पैसे लेकर सोनार की दुकान पर जाती है और खुद के लिए सोने का हार खरीद लेती है। तभी रास्ते में उसे अपनी पड़ोसन रीना दिखाई देती है। तभी रीना कहती है, अरे अर्चना बहन, तुम सुंदर की दुकान पर गई थी क्या? क्या लेकर आई हो, जरा मुझे भी तो बताओ। अरे वाह, दरअसल मेरी बहन की शादी है, इसलिए मैंने अपने लिए सोने का हार लिया है। अगर तुम्हें हार देखना है तो मेरे साथ मेरे घर चलो, क्योंकि रास्ते में तो मैं तुम्हें सोने का हार नहीं दिखा सकती। हाँ, ये बात तो तुमने बिल्कुल सही कही, क्योंकि चोरों का कोई भरोसा नहीं है, कब कहाँ से आकर चोरी कर ले कुछ पता नहीं। हाँ, तभी तो कह रही हूँ कि तुम मेरे साथ मेरे घर चलो। अर्चना स्वभाव से बहुत भोली थी। वो रीना को अपने घर ले जाती है और उसे अपना सोने का हार दिखाती है। सोने का हार देखने के बाद रीना को मन ही मन अर्चना से जलन होने लगती है। वैसे अर्चना, ये हार काफी महंगा होगा, क्योंकि इस हार में वजन भी अच्छा है। लगता है कि अब तुम्हारा पति अच्छा कमाने लगा है, इसलिए तो वो तुम्हारी हर इच्छा को पूरी कर रहा है। वैसे रीना, सच बताऊं तो मेरे पति ने शुरू से लेकर अब तक यही चाहा है कि वो मेरी हर इच्छा को पूरा कर पाए, लेकिन एक वक्त ऐसा था जब मैं एक-एक रुपया जोड़-जोड़ कर अपने पति की सहयोग किया करती थी, लेकिन आज समय का पहिया एकदम से बदल चुका है। आज मेरे पति बहुत अच्छी तरक्की कर रहे हैं, इसलिए वो अब मुझे किसी भी चीज़ के लिए मना नहीं करते। तुम्हारा सही है अर्चना, एक हम हैं जो अभी तक गरीबी में ही जी रहे हैं। अरे मेरी किस्मत में कहाँ लिखा है सोने का हार, मैं तो नकली हार पहन लूं वही बहुत है मेरे लिए।
अरे रीना, तुम ऐसी बातें क्यों कर रही हो? क्या पता आगे आने वाला समय तुम्हारे लिए बहुत अच्छा हो। अच्छा अर्चना, अब मैं चलती हूँ। आगे आने वाले वक्त का तो मुझे नहीं मालूम, लेकिन हाँ, फिलहाल तो गरीबी में ही जीवन काटना है मुझे। इतना बोलकर रीना वहां से चली जाती है और घर आकर अपने पति गोपाल से बोलती है, तुम बस घर में बैठे बैठे अखबार पढ़ते रहो। अरे तुम्हें जरा भी शर्म नहीं आती क्या?
अरे कैसी शर्म, क्या हो गया है तुम्हें?
अरे ऐसे घर में बैठे रहने से हमारा गुजारा हो जाएगा क्या?
अरे भाग्यवान, तुम्हें तो मालूम ही है कि मैं दिहाड़ी मजदूर का काम करता था। अब मुझे काम ही नहीं मिल रहा है तो मैं क्या करूं? अपनी जान दे दूं क्या?
देखो, मुझे नहीं पता कि तुम क्या करोगे क्या नहीं। अरे कम से कम अर्चना के पति का ही देख लो। अरे उसने आज अपनी पत्नी को सोने का हार दिलाया है। अरे इतनी तरक्की कर रहा है वो कि पूछो ही मत। और एक तुम हो, तुम्हारे बस की तो कुछ है ही नहीं।
हाँ तो उसकी पत्नी ने उसके बुरे वक्त में उसका पूरा सहयोग किया और एक तुम हो जो आज मेरे बुरे वक्त में मुझे ताने दे रही हो।
अरे रहने दो, तुम जैसे निठल्ले आदमी के साथ रहने से अच्छा है कि मैं अपने मायके चली जाऊं।
अरे ऐसे मत बोलो रीना, तुम्हें तो पता ही है मेरा इस दुनिया में कोई नहीं है और तुम्हारे बिना मैं रह नहीं पाऊंगा। मैं कोशिश तो कर ही रहा हूं ना, आज नहीं तो कल मुझे काम जरूर मिल जाएगा।
आपको काम मिले या ना मिले मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अगर मैं खुश नहीं हूं तो मैं सामने वाले को भी खुश नहीं देख सकती। मैं चाहती हूँ कि आप कुछ ऐसा करो जिससे अर्चना और उसके परिवार की खुशहाली चली जाए। रीना को अर्चना की खुशियां बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हो रही थी। वो अब कैसे भी उसकी खुशियों में आग लगाना चाहती थी। ऐसे ही एक सुबह दयाराम उठकर अपने खेत में जाता है और खेत का नजारा देखकर दयाराम एकदम हैरान था। खेत में जितने भी खीरे थे, सारे खीरों को किसी ने ट्रैक्टर की मदद से कुचल दिया है।
हे प्रभु, ये सब क्या है? आज तक मेरे साथ कभी ऐसा नहीं हुआ, फिर आज ही अचानक कैसे? ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने जानबूझकर मेरे खेत में ट्रैक्टर चलाया है ताकि मेरे सारे खीरे खराब हो जाएं।
बेचारा दयाराम अपने खेत की ऐसी हालत देखकर बहुत दुखी था और वो हताश और परेशान होकर अपने घर आता है और अपनी पत्नी को इस बारे में बताता है। आप ये क्या कह रहे हैं? और हमारे साथ ऐसा कौन कर सकता है? हमने तो आज तक कभी किसी का बुरा नहीं किया, फिर हमारे साथ ऐसा क्यों हो रहा है?
मुझे नहीं पता अर्चना कि आखिर ये सब क्यों हो रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे किसी को मेरी तरक्की बर्दाश्त नहीं हो रही, इसीलिए वो ऐसा कर रहा है।
इन सबसे दोनों पति पत्नी बहुत परेशान थे, लेकिन वो कर भी क्या सकते थे। ऐसे ही कुछ दिन बाद दयाराम फिर से खीरों की खेती करना शुरू कर देता है।
देखते ही देखते खीरे की फसल लग जाती है और एक बार फिर से गोपाल ट्रैक्टर की मदद से दयाराम के खेत में जितनी भी फसल थी उन सबको कुचल देता है। ऐसे ही अगली सुबह फिर से दयाराम अपने खेत में आता है और खेत की हालत देखकर हैरान हो जाता है।
हे मेरे मालिक, ये सब क्या हो रहा है? आखिर मैंने ऐसा कौन सा पाप किया है जिसकी सजा मुझे इस तरह से मिल रही है?
दयाराम अपने खेत में बैठकर बहुत बुरी तरह से रो रहा था। तभी वहां एक जादुई परी आती है और वो दयाराम से कहती है, क्या हुआ दयाराम, तुम इतने परेशान क्यों हो? मैं यहाँ से गुजर रही थी और तुम्हारे रोने की आवाज़ सुनकर मैं खुद को रोक नहीं पाई। बताओ आखिरकार क्या परेशानी है?
अरे, ये क्या, तुम तो परी हो।
हाँ, मैं जादुई परी हूँ। अब बताओ क्या बात है?
हे जादुई परी, मुझे नहीं पता कि ये सब मेरे साथ क्यों हो रहा है। मैंने बहुत मेहनत के साथ अपने खेत में खीरों की खेती की थी। कोई ऐसा है जो बार बार मेरे खीरों की खेती को नष्ट कर रहा है।
हाँ, मैं जानती हूँ कि कोई ऐसा है जो तुम्हारी तरक्की देखकर जल रहा है, इसलिए ये पीठ पीछे तुम्हारी खेती नष्ट कर रहा है। लेकिन अब तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, मैं तुम्हारे खेत को जादुई बना देती हूँ ताकि इस पर तुम जब भी खीरे की खेती करोगे तो वो कभी भी नष्ट नहीं होगी और ना ही कोई इन्हें हानि पहुंचा पाएगा।
परी, सच में ऐसा हो सकता है क्या? मैंने तो आज तक कभी किसी के साथ गलत नहीं किया, लेकिन फिर भी ना जाने ऐसा कौन है जो मेरी खुशियों से जल रहा है।
कोई बात नहीं दयाराम, जो हुआ उसे भूल जाओ, लेकिन अब से तुम्हारे खेत पर जादुई खीरे की खेती होगी। इतना बोलकर परी वहां से चली जाती है। परी के जाने के बाद दयाराम देखता है कि अपने आप उसके खेत में खीरे की खेती हो जाती है। ये देखकर दयाराम बहुत खुश होता है और वो चुपचाप अपने घर चले जाता है। तो वहीं गोपाल घूमता हुआ फिर से दयाराम के खेत की ओर आता है और खेत का नजारा देखकर गोपाल की आंखें फटी की फटी रह जाती है।
अरे, ये क्या? कल रात को ही तो मैंने इस खेत को नष्ट किया था।
गोपाल भागता हुआ अपने पत्नी के पास जाता है और उसे सारी बात बताता है। तुम्हें पूरा विश्वास है ना कि तुमने दयाराम के खेत को ही नष्ट किया था? कहीं नींद में तुमने कहीं और ही तीर चला दिया हो?
अरे भाग्यवान, मैं तुम्हें इतना बेवकूफ नजर आता हूं क्या? एक काम करते हैं, आज रात हम दोनों फिर से दयाराम के खेत में जाएंगे और इस बार दयाराम के खेत को इस तरह से बर्बाद करूंगा मैं जिसे दयाराम जिंदगी में कभी नहीं भूल पाएगा।
ठीक है, मुझे भी अपने साथ लेकर चलना, क्योंकि मुझे तुम्हारे ऊपर बिल्कुल भी भरोसा नहीं है। क्या पता तुमने ठीक से काम ना किया हो। अगर ऐसा ही काम करोगे तो हमारे दुश्मन कभी भी टूट नहीं पाएंगे। ऐसे ही रात को गोपाल और रीना दोनों फिर से दयाराम के खेत में जाते हैं। गोपाल ट्रैक्टर की मदद से फिर से दयाराम के खेत को बर्बाद करने की कोशिश कर रहा था। तभी अचानक वो सारे जादुई खीरे गोपाल और रीना दोनों को अपनी जादुई शक्तियों से जकड़ लेते हैं। दोनों पति पत्नी जोर जोर से चिल्लाने लगते हैं। उन दोनों की आवाज सुनकर आसपास के सभी लोग और दयाराम अपनी पत्नी के साथ वहां भागता हुआ आता है।
तुम लोगों को दयाराम को जितना बर्बाद करना था कर लिया, लेकिन अब दयाराम का कुछ नहीं कर सकते क्योंकि हम जादुई खीरे उसके साथ हैं। हमें माफ कर दो, हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई। नहीं, तुमने जो किया है वो एक बार नहीं बल्कि कई बार किया है, इसीलिए हम तुम्हें बिल्कुल भी माफ नहीं करेंगे। तुमने जो किया है उसकी सजा तुम्हें जरूर मिलेगी।
हे जादुई खीरे, हाँ हमसे भूल हो गई है, लेकिन भगवान के लिए हम दोनों पति पत्नी को माफ कर दो, हमें जान से मत मारो।
नहीं नहीं, हम तुम्हें जान से नहीं मारेंगे, लेकिन तुमने जो किया है उसकी सजा जरूर मिलेगी। मैं तुम दोनों को हमेशा हमेशा के लिए एक आम खीरा बना देता हूं। नहीं नहीं, ऐसा मत करना, भगवान के लिए हमें माफ कर दो, हमसे बहुत बड़ी भूल हो गई।
इस तरह से जादुई खीरे अपनी जादुई शक्तियों से गोपाल और रीना को खीरे बना देते हैं। तो वहीं पूरे गांव वालों को इन सबसे सबक मिलता है कि हमेशा बुरे कर्म का नतीजा बड़ा बुरा होता है, इसलिए हमें जीवन में हमेशा अच्छे कर्म करने चाहिए।